या तो फिर ये सिंगर नहीं है जिनसे गवाया जाया है, अगर ये सिंगर हैं तो फिर इतनी कारीगरी इनके साथ क्यों? जी हाँ दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sandeep maurya, आप देख रहे हैं संदीप बॉलीवुड। एक बार आपका फिर से स्वागत है यहाँ पे सच्चे रिव्यू का। माने कि आपको पता है यहाँ पे सच्चे रिव्यू मिलते हैं, कोई पेड रिव्यूज़ नहीं करते हैं। उसी सीरीज़ में आज हम नए गाने को रिव्यू करने जा रहे हैं। himesh ke dil se album का एक नया गाना आया nihal tauro का, और माने कि इस गाने में मैंने काफ़ी कुछ चीज़ें नोटिस की हैं, वो क्या हैं मैं आपको बताऊँगा। और ये सीख है एक अलार्म है हिमेश में melodies का, किस अगर ये अब ना संभले तो वो दिन दूर नहीं जब इनके सौ के व्यूज़ भी नहीं आएंगे, क्योंकि sandeep maurya सच बोलता है, भलाई किसी को बात बुरी लगे तो लगे, मुझे कोई फ़र्क नहीं, मैं व्यूज़ के लिए वीडियो नहीं बनाता, मैं दिल से हिमेश जी के लिए अच्छी बातें ही सोचता हूँ। तो दोस्तों इस गाने के रिव्यू करने से पहले मेरा वही DISCLAIMER है कि मैं जो भी रिव्यू कर रहा हूँ, माने कि मुझे जितना म्यूज़िक का नॉलेज है, मैं आपको सच्ची बातें बताने की कोशिश करता हूँ। मेरी कतई ये भावना नहीं मैं किसी को ऊपर उठाऊँ किसी को नीचा गिराऊँ, इसलिए आप लोग जाइए खुद देखिए, खुद गाने को जज कीजिए। और हाँ, अगर आप himesh reshammiya, nihal tauro या किसी के भी फ़ैन हैं तो एक गिलास पानी लेके बैठिए मेरे साथ, क्योंकि यार मैं झूठा नहीं बोल पाता हूँ। फिर comment बॉक्स में आप लिख सकते हैं, आपको किसी ने नहीं रोका है। तो ज़्यादा ना करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले इस गाने का नाम बता दूं। इस गाने का नाम है mann, और ये आया himesh ke dil se album में। माने कि इसका चौरासीवां पिचासीवां पता नहीं ससुरा कौन सा गाना है, ये तो एल्बम बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा है। इसके music director lyrics director himesh reshammiya ji ही हैं और इसके सिंगर हैं nihal tauro। और अब हम बात करेंगे पहले म्यूज़िक की। देखिए, बहुत दिन बाद कोई ऐसा म्यूज़िक आया है जो कि काफ़ी सोलफुल है, आपके दिल तक जाएगा, काफ़ी हार्ट टचिंग म्यूज़िक है। मैं सच्चाई बोल रहा हूँ, जिस तरीके इसके म्यूज़िक अरेंजमेंट्स हैं उसने मेरा दिल जीत लिया। बखूबी म्यूज़िक का अरेंजमेंट बहुत खूबसूरती से किया गया है। आप देखिए, जब गिटार से स्टार्ट होगा गाना, काफ़ी खूबसूरत गिटार की लीडिंग है, इसमें काफ़ी कुछ अलग सुनाई देगा, उस तरीके सेम सेम आपको नहीं लगेगा। और फिर उसके बाद इसमें बखूबी एक पैटर्न जैसे कि होता है गानों में होना चाहिए, पहले बिना सिरे बिना धुरे के बनते थे, लेकिन इसमें मैं तारीफ़ करूँगा म्यूज़िक अरेंजमेंट की। धीरे धीरे रिदम होता है, उठता है, फिर और भी रिदम सेक्शन में इंस्ट्रूमेंट ऐड होते चले जाते हैं और म्यूज़िक के ट्रांजिशन भी काफ़ी खूबसूरत दिए गए हैं। और बीच में जो सारंगी भैया बजाए हैं ना, मेरा दिल जीत लिए हैं, और फ्लूट ने भी बहुत अच्छा काम किया है। बाकी मैं जो भी कहूँ, म्यूज़िक मुझे बहुत अच्छा लगा और ये कंपोजिशन भी one of the my favourite composition हो गई है। दिल से दिल तक ये गाना जा रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम मैं आपको बताता हूँ। देखिए, पहले मैं लिरिक्स की बात कर लूँ। लिरिक्स बहुत ही अच्छी हैं और आप किसी को भी प्यार करते हैं और अगर उसके बिना मन नहीं लग रहा है, आप क्या सोच रहे हैं, तो उसको ये गाना डेडिकेट करती है, बाकी ये गाना आपका काम खुद कर देगा। लेकिन सब बातें आके रुकती हैं सिंगिंग पे। आपको पता है कि ये गाना nihal tauro ने गाया है और nihal tauro personally मेरे फेवरेट सिंगर हैं, हम इस, इनको इसीलिए the voice with velvet touch कहते हैं। लेकिन निहाल ने गाया भी बहुत अच्छा है। लेकिन आप सोचेंगे कि प्रॉब्लम क्या है, बोल क्या रहा है। देखिए, मैं आपको झूठ नहीं बोल सकता, मैं सच्चाई कहूँ तो इस गाने को आप सुनिएगा, जिस तरीके से निहाल ने गाया है, काफ़ी दिल से गाया है, दिल से दिल तक आवाज़ पहुंचाई है और बहुत ही अच्छा गाया है। लेकिन यहाँ पे सिंगर के ऊपर भी एक लोग बैठे हुए हैं, मतलब वो या तो फिर खुद सिंगर से आगे जाना चाह रहे हैं या वो बहुत बड़ी कारीगरी कर रहे हैं। उनको ये नहीं पता कि ये पब्लिक है, ये सब जानती है। इनकी वॉइस के साथ यार देखिए कैसी इनकी वॉइस बनाई है, बनाई नहीं इनको तो मैं खुला बोल रहा हूँ, बिगाड़ दी गई है। पता नहीं क्या मिक्सिंग वाले भैया, मास्टरिंग वाले भैया कर रहे हैं। आप देखिए वॉइस में कैसे कैसे ट्यूनर लगा दिए गए हैं, मतलब क्यों इतना ऑटो ट्यून आजकल के सिंगर्स के साथ आप लोग कर रहे हैं भाई। उनका करियर शुरू होने से पहले ही आप लोग ख़त्म कर देंगे, क्योंकि जो लोग टेक्निकली जानते हैं वो बता सकते हैं। बाकी मुझे लगता है जिस तरीके nihal tauro गाते हैं, इनको कोई ज़रूरत नहीं थी इतना ऑटो ट्यून डालने की। भैया ये मंजे हुए सिंगर हैं, इंडियन आइडल पता नहीं कितने बड़े मंच से होकर आए हैं। तो मैं वही कह रहा हूँ, जब ये प्रोफेशनल सिंगर है तो उसमें इतना ऑटो ट्यूनर भर भर के क्यों डाला जा रहा है? या तो फिर ये सिंगर नहीं है, और अगर ये सिंग, अ, <clears throat> singer है तो ऑटो ट्यूनर क्यों? ऑटो ट्यूनर तो उनसे उनमें डाला जाता है। जैसे हम मेरे यूपी में भोजपुरिया टाइप के गाने बनते हैं, होलिया रे खेलिए उड़िया पता नहीं कौन कौन से गाने, उसमें ऑटो ट्यूनर डाल के कारीगरी की जाती है। लेकिन भैया यहाँ पे कारीगरी करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। आपको बुरा लग रहा है बट मैं सच्चाई बोल रहा हूँ कि मुझे दिल से दुख होता है कि एक सिंगर कितनी मेहनत प-, करके वहाँ तक पहुँचता है। तो ये उनका करियर मेरे हिसाब से वेस्ट किया जा रहा है, क्योंकि जो आउटपुट होता है वही लोगों के सामने जाता है, लोगों को नहीं पता चलता है। बाकी मैं सच्चाई बोल रहा हूँ, निहाल की अगर इसमें अगर इतना ऑटो ट्यून ना लगा के नॉर्मल गाना भी बना देते, इसमें अपनी कारीगरी ना दिखाते, तो ये गाना बहुत अच्छा है, दिल से दिल तक जाता। लेकिन यहाँ पे वही काम कर दिया गया है। और आप देखिए, इससे पहले मैं खुला बोल रहा हूँ, अरिजीत सिंह जी की, अ, के साथ जो किया गया, वो जो गाना आया था हिमेश जी का, उस, अ, कौन सी मूवी थी, बैड बॉय का, उसमें देखिए कितना ऑटो ट्यूनर भर भर के। उससे पहले नैयो लगदा कमाल खान जी की वॉइस के साथ, मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब कर क्या रहे हैं। और himesh reshammiya जी, मैं देखता हूँ कि सर आप इतना बिजी हैं, आपका चैनल कहाँ से कहाँ जा रहा है, दिल से दर्द होता है यार जब आपके चैनल के बारे में कोई कुछ ऐसा कहता है। तो प्रॉब्लम ये है कि आप ध्यान नहीं दे रहे हैं। जिस तरीके आप म्यूजिक प्रोड्यूसर को चांस दे रहे हैं, सिंगर्स को चांस दे रहे हैं, लिरिक्स राइटर्स को चांस दे रहे हैं, उस तरीके आप लोग मिक्सिंग मास्टरिंग वाले भैया को छुट्टी दे के कोई नया क्यों नहीं लेके आ रहे हैं। एक बार दूसरों को भी चांस दे के देख लीजिए, क्योंकि बहुत ही मतलब कहूँ ना, बहुत ही ख़राब मिक्सिंग मास्टरिंग इस समय हो रही है। इनको सिर्फ ऑटो ट्यून ऑटो ट्यून ही आता है, उसके अलावा कुछ नहीं आता है। और मैं सच्चाई बोल रहा हूँ, कभी भी nihal tauro अगर लाइव ये गाना गा दें तो इससे 10 गुना बेटर गाएंगे, इससे 10 गुना बेटर साउंड करेंगे, क्योंकि उनकी गाने में ऑटो ट्यून लगा दिया गया है। तो मेरी हिमेश में मेलोडीज से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, सर प्लीज़ नए सिंगर्स की वॉइस के साथ ऐसा मत कीजिए, नेचुरल चीज़ ही सामने लोगों के लेके आइए। और बाकी मुझे ये कंपोजिशन बहुत अच्छी लगी, दिल से दिल तक गई, लेकिन काम फिर एक बार मिक्सिंग वाले भैया ने ख़राब कर दिया है। मुझे पता है गुस्सा लोगों को आ रहा है, बट मैं क्या कहूँ यार, मैं झूठ नहीं बोल पाता, मैं भी सिंगर हूँ, मैं स्ट्रगलिंग के दौर से गुजर रहा हूँ, काफ़ी दर्द होता है जब अच्छा गाना गाने के बावजूद ये सब कुछ होता है। अब बाकी आपको जो भी comment बॉक्स में करना है आप कह सकते हैं, और मैं दिल से चाहता हूँ himesh melodies India नहीं माने कि वर्ल्ड का नंबर वन चैनल बने, तो sandeep maurya यहाँ पे सच्चाई ही बोलता रहेगा। कई लोग कहेंगे यार तुम ऐसा निगेटिव निगेटिव कहते हो, तो भैया मैं रिव्यू कर रहा हूँ, किसी के गुणगान नहीं गा रहा हूँ। और मैं दिल से चाहता हूँ कि हिमेश जी का चैनल आगे बढ़े। I hope himesh melodies को ज़रूर सुनेगा। और हाँ, शायरी की मैं बात करूँ, हिमेश जी ने शायरी शुरू में बहुत अच्छी बोली है, मैं दिल से बोल रहा हूँ, जो फील है शायरी का ना, बहुत अच्छे से मिक्सिंग मास्टरिंग भी शायरी की अच्छी की गई है और शायरी भी बहुत अच्छी है। तो ओवरऑल मुझे ये गाना ऐसा लगा, मतलब सब कुछ सही लगा, बस मुझे मिक्सिंग मास्टरिंग का काम अच्छा नहीं लगा, वॉइस बनाई नहीं, बिगाड़ दी गई है। बाकी गाना ठीक ठाक है, बढ़िया है, आप लोग जाइए देखिए। जय माता दी, जय लव you a lot.